हलो फ्रेंड्स ब्रेक इवन पॉइंट आ टोपिक एटले के समत्तूत बिंदू एटले सुन तेनों उप्योग इन्डेस्ट्रीज नी अंदर केविर्थे करवा मा आवे छे एना विशे आजनों वीडियो पूरो थासे एले आपने बद्धा ने परफेक्टली समझाई जासे आई याँजे ग्राफ आपेलो छे औने एक्वेशन आपेलो छे ए बणने क्लियर थी जासे एना विशे आपने जर्चा करीशू अने आ टोपिक डिप्लोमा एंजिनेरिंग सेमेस्टर पांच ना विद्ध्यार थियोंने आपने बद्धा ने ब्रेक इवन पॉइंट एक्वेशन आपेलो छे तो आज नो वीडियो पूर ओथो से एटले आपने बद्धाने ब्रेक इवन पॉइंट एटले सूँ एक कम्प्रेटली समझे जासे लेट वी स्टार्ट वोट इस ब्रेक इवन एनालेसिस अथवायनेकवाई समतुट बिन्दू पुथक करूं तो ए समझवा माटे अपने एक नाना कडू एक्जाम्पल लेए लेट वी स्टार्ट वन फेक्ट्री आपने एक फेक्ट्री शुरुवात करिए सपोज आए टेबल बनावानी फेक्ट्री आपने बनावानी छे एक वीचारी है क्या टेबल बनाववी चापने तो एनी फेक्ट्री स्टार्ट करवा माटे कोई एक रकमनू इन्वेस्टमेंट करवा पड़ से रोकाण करवा पड़ से राइट सम अने रोकाण थे यही त्यार पची केटलाग रणिंग एक्सपेंसे से वेरियाबल खर्ष्ट चलित खर्च आओ रणिंग एक्सपेंस थे फेक्ट्री ने चलाओ माटे केटलाग खर्च करवा पड़ता हुए अने ए टेबल ने मेचिये एटले केटलीक आवग थसे तो त्रोण वस्तु थाई वेल्लू थेवी इन्वेस्टमेंट बिजू थेवी रणिंग एक्सपेंस अने त्रीजी थाई एननी वेचान आवग टेबल ने मार्केट माथे जे पैसा मड़ एने केवाई वेचान एनों डिफ्रेंस एने केवाई प्रोफिट ये तो सिंपल चेके नफो क्या ने थाए के तमने जे इन्वेस्टमेंट करेलू छे ए तमने जे सामेती पैसा मड़े छे ए ए बेनों डिफ्रेंस ए जो पोजिटीव होई तो एने केवाई नफो अथवा प्रोफिट वेचान आ टेबल नी फेक्ट्री बनाववा माटे अपने जे शरुवात करिये छे त्यारे शरुवात मा चार लाख रूपियानों इन्वेस्टमेंट करिये छे तो एने केवाई फिक्स खर्च अथवास थीर खर्च अथवास थाई कर्च चार लाख रूपिया अपने इन्वेस्ट तो टोटल अपनुँ इन्वेस्टमेंट केटलू थैंू चार लाख रूपिया अने बी हज़ा रूपिया वेरीबल कोस्ट, येलैं के 4 लाख बी हज़ा रूपिया अपनुँ इन्वेस्टमेंट थैं। आपने टोटल कर्च तरो और एक टेबल ने मारकेप्रा वेंचवा जाओ छो तो धारो के इना त्रोण हजार रुपिया मढ़े छे अपने इंवेस्मेंट केटलो करे लूँचे 4,02,000 एक टेबल वेंच उरे केला रुपिया मढ़े त्रोण हजार तो नफफो थाए के लोज ज वेरिबल खर्च एक टेबल माटे 2,000 रुपिया छे तो 100 टेबल माटे केतलो थाई 4,02,000 एल्ट एले 2,2,00 stainless बेलाक रुपिया वेरिबल कुश्ट थाई 4,00 रुपिया स्थाई खर्च स्थीर खर्च चे तो टोटल खर्च था से 4 लाक वोता 22동 एटने के 6,000,000 रूपया ओले आपने 100 टेबल बनाव वभामाटे 6,000,000 रूपया इंवेस्ट करेला चे अब एक टेबल वेच वाजाय तो 3,000 रूपया माड़े चे तो 100 टेंबल मेंच वाजाओ तो केटला रूपिया मड़े? 3,000 गुणिया सो एट लेके 3,000,000 रूपिया सो टेंबल मेंची दो तो 3,000,000 रूपिया मड़े इन्वेश्टमेंट करेंची 6,000,000 तो प्रोफिट थासे का लोज जासे? Yes, obviously, लोज जासे करनाल के 6,000,000 रूपिया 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 मड़े चे तो 3,000,000 रूपिया नो लोज थासे अजी आप लागण बदिया चे लोज मा आपने फेक्टरी चलाववी नदी तारो के 100 ना बदले 220 पीस नो प्रोड़क्शन करे चे कंपनी चे एटेबल नो प्रोड़क्शन 200 पीस करे चे तो इनिशल जे फिक्स कोस्च चे तो फिक्स चे चारलाख रूपिया 200 पे बनावा माटे एक टेबल माटे बीएज रूपिया नो खर्च थाई चे तो बस्सो माटे के लला थाए? दे जारो गुणिया, बसो एलेखे चार लाक रुपया नो, विरियेबल खर्थासे, चलिद खर्थासे чार लाक रुपया, तो बसो टेबल बनावा इवह मा टे, टोटल इन्वेस्टमेंट केतलो थायू? चार वद ता चार एटले के आठ लाक रूपिया एटले आपने आठ लाक रूपिया नो इनेश्मेंट करेलू छे अने बसो टेबल चाहिए आपेला छे मार्कीट मां मेंचवा जसो तो एने केतला रूपिया मड़ से 200 गुणिया त्रण जा एटले के 6 लाक रूपिया मड़ से 8 लाक रूपिया रोकेला छे 6 लाक रूपिया मड़े छे तो 2 लाक रूपिया नो लोस जसे तो मैं जो इसको छो लोस गट तो जाए छे एला 3 लाक तो हवे 2 लाक चे तो यह मिनिंग सुद हो कि we should increase the production quantity एले production quantity वेदार सो तो एक प्रोफिट थवानी संपाव ना छे अगर अत्यार्सुती जे आपना वर्क करेलू छे एन्ने मटेरियाल से करो दाविदा करें शकाए फिक्स कोष्ट एले के F जहें पेला कोलम मा छे 4 लाक रूपिया एन्न आपने F नामा पिये production quantity एन्न आपने नामा पिये Q उत्पादनी संख्या पिला एक ती 500 थे 500 थे 500 थे 200 थे एन्ने क्यवे उत्पादनी संख्या पची छे variable cost एक पीस माटे 200 रूपिया तो Q पीस माटे A into Q एले एक पीस माटे variable q खर्च एन्ने आपने नामा पिये small a ए बराबर आई आचे 2000 रूपिया लेके चलित खर्च प्रती नंग एक नंग बनावा माटे था तो खर्च अन्ने टोटल वरियेबल कोस्ट थाई छे A into Q अन्ने कूल खर्च के पलो था से F प्लस A into Q 4 लाक वत्ता 2000 गुणिया Q बेज आरगुणिया 100 के जे वोई थे एले टोटल खर्च माटने एक्वेशन आउसे F प्लस A Q ले चार लाक वत्ता A एलेके एक पीस बनावा माट थे तो खर्च वत्ता एन्नी कॉंटिटी चे न्नी कॉंटिटी मा बने चे ते 100 तो आउव एक्वेशन माट से आ त्रीजू क स्वरी 1,2,3,4 चोथू कोलम के विर्था माड़े चे F प्लस A Q एलू कोलम में एटले F, बीजू कोलम में एटले Q, त्रीजू कोलम में एटले A, A इंटु Q और चोथू कोलम में एटले F is equal to, CT is equal to F plus A Q अवे एविज रित्ते 5 माट कोलम छे Selling Income एटले आपने नामा पिए S Selling Price Per Piece, एन आपने नामा पिए Small B, लेकि एक पीस में चवा जाओ, तो जे पैसा मड़े एनी के वाए Selling Price Per Piece, अपने एग्जाम्पल ने अंदर Selling Price चे 3000 रूपीस, त्री थाओजन रूपीस त्री आएक टे बेले वेचवा जाओ, तो 300 रूपिया मड़े चे, तो Selling Income के Selling Income is equal to B into Q, आब अब दाए equation समझा गया आसे, तो हावे एनी यंदर Profit माटने equation स्वावस, ओविएसली Profit बराबर Selling Income minus Total Cost, वेचाणावक माइनस थेल कर्चल संख्या, तो P E Profit बराबर Selling Income minus Total Cost, Selling Income एटले B into Q, Total Cost एले F plus A Q, तो आए equation थासे Profit माटन, आब दाजे equation छे, एनो उप्योग करी, आने आफगेणना Steps आपने गणले, भारोक के 300 टेबल आपने बनाविये चे, 300 टेबल माटे सू थासे, फिक्स कोस 4 लाक रूपिया चे, एक टेबल बनाववा माटे 2000 रूपिया नो खरताई छे, तो 300 टेबल बनाववा माटे 2000 रूपिया नो खरताई अने सामें Selling Income केटली थासे, 300 गुणिया 3000 एल लेके 9 लाक रूपिया, न 9 लाक रूपिया नियावग थसे, 10 लाक रूपिया नो खरत थसे, तो 1 लाक रूपिया नो लोस जसे, बजीपन आपने लोस माँ चे, तो प्रोफिट मा लाववोई तो सू करू पड़ से, कॉंटि चार्सो पीस माटे, चार्सो गुणिया भी हचार एल लेका 8 लाक रूपिया थसे, तो 400 पीस बनाववा होई, 400 टेबल बनाववा होई, तो टूटल इन्वेस्टमेंट केटलो थसे, तो 8 लाक पत्ता 4 लाक एल लेके 12 लाक रूपिया थसे, आब यहनों सरवाड़ो, 4 लाक वाप्र लाक रूपिय इन्वेस्ट करिया चे इन सामे मोड से एक लाक एक पीस ना तरण आजार तो चार्सोपीस ना 430 या टले भार लाक रूपिया अंचे अन्य लाक रूपिया आवक थाई चे तो आवक अन्य खर्च बनने एक शर्खा थाई चे So this condition is called as no loss, no profit condition जो profit थातो नथी, loss थातो नथी, 0 is the profit अजियान अवक्रतित में सो वीचारी सको quantity वधार 400 चेना बदले 550 न प्रोड़क्शन कर तो 550 न प्रोड़क्शन कर सो तो fixed cost चे 4 lakh रुपिया चे variable cost केट लिथासे 500 गुणिया 2,000 तो total cost केटली थाई 10 lakh वधा 4 lakh तो total cost 14 lakhs आने selling income केटली थासे एक टेबल ना 3000 रुपिया चे तो 500 टेबल ना केटला थाई 500 गुणिया 3000 वधा 5 lakh रुपिया थाई अवे जो असू थे वेचाना वक्थे 15 lakh रुपिया कुल खर्च थाई चे 4 lakh रुपिया तो profit नी शरुवाद थाई 1 lakh रुपिया नो profit थासे तो आनो मिनिंग सू थे हो के profit वधारो होई तो production quantity वधार वे पड़े आरो के 600 पीस लेए तो इना माटे सेम 4 lakh fixed cost 600 गुणिया 2000 रुपिया थाई 12 lakh 12 lakh गुणिया 4000 रुपिया नो खर्च थासे आने अवक थासे 12,34 सोरी 600 गुणिया 3000 रुपिया 1,5 lakh रुपिया नी इनकम थासे 1,6 lakh रुपिया इन्वेश्मेंट थासे एटले 2,0 lakh रुपिया नो profit थासे याँसो दे समझा की बताने हवेनू step एकदम इसी जे जो आजे point चे चेहां गड़ no loss no profit condition आवे चे केटला चे 400 तो यह जे 450 छे इन्हे केवाई break even quantity औने एए point इन्हे केवाई break even point तो जो loss छे एथी गड़तो गड़तो 0 थाईजे औने पची profit नी शर्व आज ताईजे बिजा शब्दमा कैये तो break even quantity करता उच्छू प्रोड़क्शन करो तो लोस जासे येना करता वधार प्रोड़क्शन करो तो प्रोफिट थसे अने ब्रेक इवन कौंटिटी जेट लूज प्रोड़क्शन करो there it is no loss no profit condition that is called as ब्रेक इवन प्रोड़क्शन करो तो ब्रेक इवन पोईंट आगाड सेलिंग इनकम एनके बार लाख औने कुल खर्च एनके बार लाख आप बनने सर्खा थाई चे तो आगे तो लखी शगाई एट ब्रेक इवन पोईंट टोटल कोष्ट CT is equal to सेलिंग इनकम SI तो CT माटने इक्वेशन चे F प्लस AQ आजो यह गड़ेलू चे F प्लस AQ is equal to सेलिंग इनकम B इन्टू Q आ सुत्रा नू डिरिवेशन क्यारे पूछावानू नते पने समझवानी जरूर चे जती करीने आप ब्रेक इवन इनालेसिस नो एक्जेंपल पूछाए तो यह समझी ने आपने इन्टू सोलूशन करी सके अवे आज यह क्वेशन चे एंदर फिक्स कोष्ट F 4 लाक रूपिया चे आपेली चे A और B पन आपेला चे A चे केटलू चे 100 रूपिया और B चे A चे 2000 रूपिया चे B is equal to F upon B minus A तो this is the equation to find out break-even quantity एनी analytical method तो एना मेंटनो सुत्राओ से Q बराबर fix cost तो इलेके स्थीर खर्च एना चेदमा Selling price minus variable cost per piece तो आपड़ा आपड़ा आपड़ी इनालिटी साखे करेलू चे इमा चार सुरू कुछ नी संख्या मड़ी के वीट ते मड़ी आ टेबल निगलतरी करे आनि जिया आगर profit 0 थाई चे त्या आगर नी quantity चार सोली दी आवे आ बद्धी ज्वेलिव सिद्धी आएक्वेशन मा मुखी दहिए तो Q बराबर F बराबर 4 लाक B बराबर 3000 ये बराबर 2000 तो 4 लाक नाचेतमे 1,000 अनके 400 पीसी स आवे गया जो आवे गया ना 400 So these 400 is called is break-even quantity तो मी तोरो आ टोपिक समझाई चे के नहीं ए कमेंट बोक्स मा खास लग चो नानक लग टोपिक चे धिमेध में आपलागलवत्त आ जीसू अने आख्याको टोपिक छे आपने बदाने क्लिरली समझाई जासे I hope का यहां सुधी नो तमने समझाई गई गई वह से अब दूजी आपेल हुछे इनो ग्राफ ड्रो करवो होई तो के वीटे करेशक आ ग्राफ ड्रो करवानों क्या ने कुछ आवान नथी मातर समझ हूँ अती आवश्यक छे जेती करीने क्या है पर तमने ग्राफ आपेल होई तो तमने समझी जाओ के एक ग्राफ डे अंदर सू क्यावा मागे छे धारो के एक सक्सी सूपर लिए कॉंटिटी लाए प्रोडॉक्शन कॉंटिटी चे आप बीजा कॉलम मा छे ते एक 100, 25,300, 35,800 अने 22,600 वर लिए रुपिया जे बाकी ना तरण कॉलम मा छे आ त्रीजू चोथँ ने बाच मा कॉलम मा छे थे बी लाग, चार लाग, पात लाग, चार लाग, चार लाग, छाओ लाग, में ते सकेल ला इस्न कारिए डिपेंड सेपो अविलेबल डिटा हवे आनी अंदर fixed cost line जेशे क्या होसे जो एक पीस नो production करो तो fixed cost जेशे 4 लाख रूपिया चे स्थीर खर्च 120, 220, 400, 500, 600 गमेटेट लापीस नो production करो स्थीर कर्च जेशे ए 4 लाख रूपिया जे रेच तो एनी लाइन आविरते हाऊसे जेशे 4 लाख रूपिया सिद्धियादी लाइन 4 लाइक्स एनने केवाई fixed cost line ये अच्चोड रेचे एमा फेरफार थातो नाते बीची लाइन हाऊसे variable cost line आ, 2 लाख, 4 लाख वाडी येले के 100 पीस नो production करो 100 पीस नो जोइन करो तो आविरते हैक लाइन मड़ से एनने केवाई variable cost line समझेग्यो variable cost line आप पेलू, बीजू, अने त्रीजू 3 कोलम थी गया, वे 4 कोलम कूल खर्च लाइन, total cost line एक या मड़ से तो जो 100 पीस नो production करो तो total खर्च केपलो थाई छे 6 लाक रुपिया एक उन्हाप्डरे 100 पीस माटे 6 लाक 200 पीस माटे 8 लाक 400 पीस माटे 12 लाक एंड सो अन अब एद्धापॉंट ने जोइन कर सो तो आविरतेक लाइन मर से एनने केवाई total cost line ए total cost line आपॉंट माँ थी चार लाग फड़ो जे पोईंट ची त्या थी पास थासे अब चली लाइन सेलिंग इंकम लाइन अच्छे लू को लमचे ड्रो करिये तो जीरो पीस नू प्रोडक्शन करो तो इंकम के लिए जीरो तो सेलिंग इंकम लाइन ड्रो करिये तो 100 पीस माट्टे 3 लाख, अले के 100 पीस होई तो त्या 3 लाख यहां होसे, 200 पीस माटे 6 लाख, 300 पीस माटे 8 लाख, 9 लाख, 400 पीस माटे 12 लाख and so on. आ बद्धा पोइंट ने स्टेट लाइं ती जोन करो तो आ वीरत já लैन आपसे, इनने केवाई Selling Income Line. तो आ जे Selling Income Line छे, यहन यंदर आ जे पोइंट छे, जे Total Coach Line औने Selling Income Line बेको मना आ चर्श थाए छे, आ पोइंट इनने केवाई Breaking Even Point आपसे, अने break-even point आगड जे quantity आवे चे ने कि वा break-even quantity आजे table draw करेलुँछे एमापन 400 वा आवे चे equation निंदर 400 वा आवे चे ने graph ने इंदर पन जो break-even point 400 quantity आवे चे ग्राफ न सम्झाए तो चिंता न करता, ए मत्र समझवा माटवा चे, ग्राफ पर त्यापन ऐडिया होसे के जो आउपनो डिजियन चे इस इंडिकेट्स प्रोफिट, इस इंडिकेट्स लोस आ प्रोफिट्ट चे लोस चे लिएंए न उर्ष्लोफिट कंदिशन अन्य ब्रेक इवन पॉइंट आगर आजे 12 लाक रुपिया माड़े चे एने किवाए ब्रेक इवन पॉइंट इन रुपीज एमके आ डेटा माटे ब्रेक इवन पॉइंट रुपिया मागर तरी करो तो यह उसे 12 लाक रुपीज अब एक सिंपल एग्जाम्पल गणिए fixed cost of a company is rupees 4 lakhs एक कमणी नू स्थीर खर्च 4 lakh रुपिया चे variable cost per piece अले F बराबर 4 lakh रुपिया चे variable cost per piece is 40 रुपिया अले के A बराबर 40 रुपिया चे variable cost अले के 4 खर्च selling price of per piece is 60 रुपिया एक पीस ने मेज़वा जाओ तो market मा 100 रुपिया मड़े चे आपे लुचे शरुवत न 4 lakh रुपिया इन्वेश्मेंट करे लुचे fixed cost रुपिया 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 चे running expenses आपे ला चे 40 रुपिया पर piece अने selling price आपे ले चे 60 रुपिया find out break-even point अत्वा सम्थोट बिंदू सोतो ब्रेक इवन कॉंटिटी माटे नुए अपने हमला जगणतरी करी अखो graph draw करोवे तो यह पन करी शको और ब्रेक इवन कॉंटिटी माटे नुटेबल अखो बनावो यह तो पन बनावी शको जह आपने आगर जोईतु है अने डायरेकली गणतरी करवी होई तो सिद्धू एक्वेशन चे ब्रेक इवन कॉंटिटी इस एकल तो f अपन b-a तो f बराबर 4 लाक रुपिया चे b बराबर 60 a बराबर 40 4 lakhs अपन 60 माइनस 40 अलेकर 4 lakh अपन 20 अले ब्रेक इवन कॉंटिटी आऊ से 20,000 पीसिस एकडम सिंपल एक्वेशन चे एकज एक्वेशन नो प्यों करवानों चे f अपन b-a तो आथेगी ब्रेक इवन कॉंटिटी I hope it is clear to you अवे आनो ग्राफ टो करवो इतो आविटे टो करनी सकाई x-axis, y-axis, b4, 4, 10 बार fixed cost line, variable cost line, selling income line and break-even point, break-even quantity, profit and loss एक ग्राफ छे, समझवा बाटाई छे समझवा आवाश्वर छे, क्यारक ने-क्यारक एनी जरूरियार पड़वा नी संभाव ना छे बीज़ एक्जामपल fixed cost of a company is 60,000 रुपीस एक कंपणी नो स्थीर खर्च 7,000 रुपीया छे ले f बराबर आपे लुजे 60,000 एक पीस माटे 20 रुपीया छे find out break-even quantity and break-even point हाव अहिया तम्हें वीडियो स्टोप करी दो आए एक्जामपल चाते गणो गणी और पची तम्हें वीडियो ओन करी चेक करो के तमारो आंसर और आंसर साचो आवे छे के ने और पची comment box माला खोके तमने आए एक्जामपल आवड़ी गयो के नथे आवड़ी solution चोई है solution break-even quantity माटे नएक्वेशन चे f upon b minus a f बरबर 60,000 upon b is equal to 20 minus a बरबर 10 so 60,000 upon 10 that is equal to 6,000 तो break-even quantity आउसे 6,000 pieces तो आ company 6,000 piece नो production करे त्यारे no loss no profit condition थासे एडले के एने 6,000 करता वदारे production करूँ पड़े एना करता ओचू production करे तो loss चसे अज ये अनियंदर इवी ते पुछेल हुए ये break-even point रूपिया माँ गान in terms of rupees एडले के 6,000 piece होई त्यारे केटला रूपिया नो खर्च थायलो हसे ए गलत रिकरवी चे अथवा केटला रूपिया नी आवग थे लिएसे तो केवी ते माणे 6,000 piece छे एक पिसना 20 रूपिया तो 6,000 पिसना केटला थाए बी break-even quantity नी इन्टू बी 6,000 गुणिया 20 एडले के अथवा बिजरीते करूँ वोई तो f प्लस eq थी पन करिशकाई f बराबर 7,000 वत्ता e बराबर 10 q बराबर 6,000 10 6,000 गुणिया 10 एडले 7,000 7,000 वत्ता 7,000 एटले 1,20,000 स्वरे या बार 6,21,20,000 आवशे बार लाख उपिया नी आवे 7,000 गुणिया 20 एटले 1,20,000 आवशे या चार मिंडा चेले 4 मिंडा आवशे 5 मिंडा नी आवे लाव करेक्शन करी दिये आएक मिंडू आवशे नई I hope this is clear to you next example fixed cost of a company is 60,000 रुपिस एक कंपनी नो fixed खर्च अचर खर्च 7,000 रुपिया चे डेटा ने श्रोट माला कोईद आवशे लाखी शका एफ बराबर 60,000 रुपिस Selling price of a product is 30 रुपिस ए प्रोड़क्ट ने मार्कीट मां वेचवा चाओ तो वेचाण कीमा 30 रुपिया चे इना आपने नाम आपिये चे B variable cost is 20 रुपिस पर पीस एला के चलित खर्च ए प्रोड़क्ट ने बनाववा माटे नो variable खर्च आपे लूँचे 20 रुपिया तो find out production quantity आपे ली छे 15,000 क्यू बराबर 15,000 वेचाण जे 15,000 पीस चे नो वेचाण करवा माँआवे छे So find out break-even quantity, profit and profit volume ratio आग रातरी करूए तो के विटा करी सु तो सवती पेला break-even quantity गणिए तो sorry break-even quantity आमाँ गणिशकाई पड़ा ये 20 step, 20 रिते गणिवा लूँचे profit गणवा छे तो profit गणवा माटे सु करूँ पड़े total खर्च केटलो था से ए गणवा पड़े तो कुल खर्च येला के fix cost plus variable cost थाई तो आग कंपनी 15,000 पीस बनावा माटे कुल केटलो खर्च करे चे 70,000 रुपिया पेला invest करे ला छे 1,000 पेला पोइंटर ले ले जे एक पीस बनावा माटे केटला रुपिया चे 20 रुपिया variable cost चे तो 15,000 पीस बनावा माटे केटला थाई 15,000 गुणिया 20 वत्ता 7,000 इनिशेल इनिश्मेंट चे येले total cost आउसे 3,000,000 इटले के 15,000 पीस बनावा माटे कंपनी ये 3,000,000 रुपिया नो खर्च करे लो छे वे माध ये आवक केट ली थासे यानि के वे selling income B into Q तो B into Q बराबर केटला उसे B बराबर 30 रुपिया शे एक पीस मेचवा जाओ तो 30 रुपिया मडे तो 15,000 पीस ने मार्केट मा मेचवा जाओ तो केटला रुपिया मडे तो इस गुणिया 15,000 इटले के 4,500,000 रुपिया मडे के 9,000 रुपिया 90,000 रुपिया is the profit of this company बराबर प्रोफिट मडे गयो अवे break-even quantity ये तो आखा गामने आवड से break-even quantity बराबर F upon B minus A F बराबर 60,000 B बराबर 30, A बराबर 20 एटले break-even quantity आव से 6,000 पीस तो break-even quantity मडे गयो प्रोफिट मडे गयो आव फाइड प्रोफिट वोल्यूम रेश्यो तो प्रोफिट वोल्यूम रेश्यो सद्वा मडे गयों एक्वेश्यन चे B minus A upon B into 100 B बराबर 30 रुपिया A बराबर 20 30 मैनस 20 नाचेद मा 30 गुणिया 100 30 मैनस 20 येल 10 10 नाचेद मा 30 गुणिया 100 एडले के गणसो येले break-evan analysis नो कोई पन एक्जामपल चे ये आपने गणता आवड से ये completely समझाई जैसे example number 4 Find out break-evan point Fixed cost is 10,000 Rupees, variable cost per piece is Rs.50, selling price per piece is Rs.120 Sells quantity is 200 Find out profit and profit volume Ratio, Fixed cost F बराबर आपे लूचे 10,000 Variable cost A बराबर आपे लूचे 50 10 रूपिया पर piece येले के 1 piece ने बढ़ावा माटे कॉंपनी ने 50 रूपिया नो खर्च थाई छे अन्ने A piece मार्कीट मा वेचवा जाओ तो 120 रूपिया माणे छे अन्ने कंपनी 200 piece नो प्रोडक्शन करे छे अत्वा 200 piece ने मार्कीट मा वेचे छे find out break-even quantity profit and profit volume ratio आत्राण शोधवाना छे तो सवती पेला total cost नी गणतरी करो तो केटलो थासे कुल खर्च केटलो थासे 10,000 रूपिया अचण खर्च छे अन्ने 220 बनावा माटे केटला खर्च थाई 50 रूपिया एकपीस बनावा माटे तो 220 बनावा आत्रे 200 गुणिया 50 वता 10,000 यहले के 20,000 रूपिया नो कुल खर्च थासे अन्ने selling income कर ली थासे B into Q यहले एकपीस मेच वा जाओ तो 120 रूपिया माड़े छे तो 220 पीस मेच वा जाओ तो 24,000 रूपिया माड़े तो selling income थाई 24,000 total cost थाई 24,000 बेनो difference profit is equal to selling income minus total cost 24,000 minus 24,000 4000 रूपिया एकए 4000 रूपिया नो आ कंप्री ने 4000 रूपिया नो नफ़ो थासे break-even quantity F upon B minus A, F is equal to 10,000 B is equal to 120 minus 50 10,000 upon 120 minus 50 रूपिया 143 तो break-even quantity रूपिया 143 अने त्यार बात फाइंड करवानों चे profit volume ratio तो profit volume ratio एना माट रूपिया सुत्र चे B minus A upon B into 100% तो B barabar value मुको 120 A barabar 50 upon 120 120 minus 50 upon 120 रूपिया 120 minus 50 रूपिया 70 70 upon 120 रूपिया 58.33 that is the profit volume ratio for this given data I hope this problem is also clear to you Now example number 5 अवे आप प्रूब्लम आया वीडियो श्टॉप करी दो अने तम्हें जाते गणतरी कर पच्छी तम्हें चेक कर जो कि तम्हार आंसर साच्छो चेकने Fixed cost of a company is 50,000 रूपिया F बराबर आपे रूपिया 50,000 रूपिया variable cost per piece is 10 रूपिया लगे A बराबर 10 रूपिया Selling price B बराबर 20 रूपिया find out break-even point break-even quantity if selling price is increased by 10% find out new break-even point चो selling price 10 रूपिया तो 9 break-even point अगे के वीट गाणिसू सोथी पहला break-even point गणिये break-even quantity is equal to F upon B minus A F बराबर 50,000 रूपिया बराबर 20 A बराबर 10 5000 रूपिया that is the break-even quantity आप तो आपने बदाने आवल से अजे break-even point in terms of rupees गणवानू 25,000 गुणिया 25,000 गुणिया 25,000 गुणिया 10,000 एना 10 एटले 1,000,000 break-even point in terms of rupees आवसे तो ए आवसे 1,000,000 हवे नियंदर वेचान कीमत मा फेलफार करवानो छे जो वेचान कीमत मा 10 टकानो वधारो करवामा आवे तो 9 break-even points आवसे तो new selling price एट 10 टका वधारोनी छे तो 10% राइस एटले सुधाई B plus 10% of B तो B बराबर चे 20 रुपिया एना 10 टका जेली price वधारोनी छे तो 20% sorry 10 टका 10% of 20 10 per century of 20 एले 2 रुपिया थया तो 20 वद्ता एटले 9 selling price थे 22 रुपिया तो selling price वधी गई हवे 22 रुपिया थे गई छे तो 22 रुपिया selling price होई त्यारे break-even quantity कर ली थासे तो new break-even quantity is equal to F upon B minus A F बराबर 50,000 आपेला छे B 9 B लेवानू 22 minus A बराबर जे आपेलू 25,000 आपेला थे 9 break-even quantity आउसे 4,1,6,7 पीस 5000 रुपिया थे गटी अने 4,116 रुपिया selling price वजे तो break-even quantity आँ थे गयो simple example अवे छट्टो एग्जाम्पल चेनि अंदर आप बदोज analysis आवी जासे अत्यार सुदियना ये 5 5 एग्जाम्पल करनेला चे 5-5 एग्जाम्पल आए एग्जाम्पल न अंदर आवी जासे आए एग्जाम्पल आई इंग्लिश मा आपेलो चे गुजराती मा जो तमारा डेटा जोईतो होई तो बूक न अंदर आपेलो चे आपेलो चे The details of the company RS follows एक कंपणी न इडिटेल आवी रिदेशे Sales येन वेचान चे 5000 उनिट ये कंपणी 5000 पीस ने वेचे चे Selling price per piece is 20 रूपीस जो आखा को डेटा नाव आजता एक एक लाइन वाचता जाओ समझता जाओ Sales 5000 पीस Selling price per piece येन आपने नामा प्ये B B बरबर 20 रूपीस येलेकि एक पीस ने मार्केट मां वेचवा जाओ तो 20 रूपीया मड़े जा variable cost per piece ये चलित खर्च बरबर आपेलू छे 10 रूपीया येक प्रोड़क बनावा माटे कंपणी ने 10 रूपीया नो खर्च थाई Total fixed cost f बराबर आपेलू छे 4 रूपीया हवे एक पचेक चोता जी है पेलू सुचे find out break-evan point and break-evan quantity तो पेलू solution number one break-evan quantity येटलेस हू f बराबर 4 रूपीया b बराबर 20 a बराबर 10 तो 4 राचेत बाद 10 येटलेके 4 40 हजार pieces आथ है क्यो break-evan quantity break-evan quantity रूपीज मा अगर्वी होई in terms of rupees तो सु करवानू break-evan quantity multiplied by selling price येलो 40,000,20 येना बराबर होसे 8 lakh रूपीया so break-evan point in terms of rupees is equal to 8 lakhs rupees आप पेलू जे question छे येनू answer थेगयो find out profit volume ratio profit volume ratio ये गना माटे नूशूत्रा सुचे B-A upon B into 100 b-20 a-10 20-10 10-20 1 upon 2 50% ये ये प्रूपीट आपेल हो छे profit volume ratio 50 तका रसे अवे त्रीजू, state the effect on break-even point if selling price is reduced by 2 रुपेस, क्यानी selling price जे चे, ए 2 रुपया गटाडवा मा आवे, तो break-even point उपर एनी सू असार थासे, तो जो ए त्रीजू स्टेप आवसे, नवी selling price सू थासे, जुनी selling price चे 20 रुपया चे, इमा बे रुपया गटाडवाना चे, एले 20-2 रुपया थाई, नवी selling price थाई अड़ा रुपया, तो नवी selling price थाई अड़ा रुपया, तो new break-even quantity F upon B minus F बराबर 4 लाग, B बराबर अड़ा, A बराबर 10, तो 4 लाख ना चेद मा 8, एलेके 50,000 pieces, तो 30 question नो answer आउसे, new break-even quantity is equal to 50,000 pieces, एवी जरीते चोथू step, इमा सूचे जूँओ, state effect on break-even point if variable cost is raised by 50%, variable cost एट ले आ, A, A जेशे, एपचास टका वदी जाए, तो break-even point उपर सूँओ असार थाई, तो 50 टका वदी जाए, लेके जूँदी प्राइस चे 10 रूपया चे, एमा 50 टका वदार होता ही जाए, तो के विट ते लखाए, A plus 50% of A, new variable cost is equal to A plus 50% of A, लखोई दावी ते लखाए, A बराबर 10, plus 50 per century, पचासना चेद माया 100, of A, लेक, of 10, 50 upon 108 ले, 0.5 into 10 ले 5, so 10 plus 5 is equal to 15 रूपया, अवे आप इसनी नवी variable cost था से 15 रूपया, right, this is new variable cost, अवे या 15 रूपया प्रमाने एनू break-even quantity ticket ले आगे, so new break-even quantity is equal to F upon B minus A, F बराबर 4 लाग, B बराबर 20, आने A बराबर 15, तो चोथा problem माटे, चोथा case माटे, नवी break-even quantity आउसे 4 लाखना चेद मा 5, एट लेके 80,000 pieces, 30 रूपया आउसे 15,000, चोथा रूपया आउसे 80,000 pieces, कि चोथा प्रमाने, चो company work करती होए, चोथा नमबर नो data प्रमाने, कि variable cost 50 रूपया होए, लेके variable cost 15 रूपया होए, selling price 20 रूपया होए, तो एए 80,000 piece नो production करसे, त्यारे no loss, no profit condition आउसे, 80,000 करता वदा नो production करसे, तो profit थासे, एना करता वचो production करसे, तो loss थासे, 25 रूपया होए, find out profit for given debt, आचे data पेलोचे, एना माटे नो profit नी गणातरी करो, नफो, तो profit एलेके नफो के वीचे थाई, आवग वदारे होई, अने जावग उची होई तो, तो आवग केटली थाई चे गणिया, selling income, एलेके वेचाना आवग बराबर B into Q, एक पीस ना 20 रूपया चे, तो पचास जार रूपया चे, तो पचास जार रूपया केटला थाई, 20 गुणियां पचास जार एटलेके 10 लाक रूपया, वेचाना वग थासे 10 लाक रूपया, selling income is equal to 10 लाक रूपीस, अने total expense, total खर्च केटलो थाई चे, एक पीस बनावो तो 10 रूपया variable cost थाई से, तो पचास जार पीस बनावो तो पचास जार गुणिया 10, एटलेके 5 लाक वद्था चार लाक रूपया इनिशियली fixed cost चे, एटले total cost is equal to 4 लाक वद्था 10 कुणिया 55 लाक वद्था पांच लाक एटलेके 9 लाक रूपया नो खर्च थासे, एटलेके आप 50,000 पीस बनावा होई तो कंपनी ने 9 लाक रूपया नो खर्च थासे, अनिया 55,000 पीस बनावा थी 10 लाक रूपया नो प्रोफिट थासे, एटनी आवग थासे, तो आवग अने खर्च एनो difference ये लेके वे profit, so profit is equal to selling income minus total cost, 10 लाक मैनस 9 लाक ये लेके 1 लाक रूपया तो आपकम नीनो प्रोफिट थासे 1 लाक रूपया, अवे छेल, what is required sales for the profit of 2.5 लाक रूपया नो प्रोफिट करवव होई, तो एटलू सेल होई जोई, अवे छेल लो मुद्धो छे, खाच समझीने गाण जो, profit is equal to 2.5 लाक रूपया सेजार, क्यू बराबर what, what is क्यू, तो selling income माटेनों सुत्रसू छे, B into Q, अवे 8 लाक रूपया जोई एछे, तो कम्पनिये केपलू वेचाण करू पड़े, तो क्यू जे छे ए अन्नोन छे, क्यू शोद्वानों छे, ए अपेलों लथी, तो selling income थासे B into Q, डी बराबर अपनलों छे 20 उरुपया, तो V into Q, टोटल कोस्ट कर लिए थासे F plus A Q, जे आपने अगाव एक्वेशन में उक्यों करे लों छे, F बराबर 4 लाक, A बराबर 10, आनि Q बराबर अन्नोन, तो टोटल कोस्ट थासे 4 लाक वत्ता 10 Q, Selling income थासे 20 Q, तो profit ये बेनों डिफ्रेंस, profit is equal to selling income minus total cost, जे एक्वेशन बदेव क्यों करे लों छे, तो Selling income चे 20 into Q, बराबर profit चे 80 लाक, जे आपने इज मेड़ोवानों छे, Selling income 20 into Q, आन्ने टोटल कोस्ट बराबर 4 लाक वत्ता 10 Q, जो या गळेला चे, 4 लाक वत्ता 10 Q, आया भुल धवारी संभावना चे, आया बाद बाकी नी निशानी चे, मैनस नी निशानी चे, येले 20 Q मैनस अन्ने ब्रेकेट मा टोटल कोस्ट लगवानी, पचि मैनस निशान अंदर जती रेसे, येले 8 लाक बराबर 20 Q, मैनस 4 लेक्स, मैनस 10 Q, मैनस अन्ने साधुरूप आपओ, तो 25 लेक्स, तो 10, आन्ने 4 लाक अब जो विजेले प्लस ती जसे, तो 10 Q बराबर 4 लाक वत्ता 8 लाक, येलेके 6 लाक रुपिया, तो 10 Q बराबर 6 लाक पचास जार, येले Q बराबर 65,000 यूनिट्स, येलेके 560,000 पीस नो प्रोड़क्शन करो, तो कम्पनी ने 10 लाक रुपिया नो प्रोफिट थसे, आ एनो मिल्यू थे गयो, मित्रो, I hope के आपने आ टोपिक परफेक्ली समझाय गयो होसे, अन्ने अब बदाज एकसांपल छे, अपना वड़ी गया होसे, तो आ सब्जेक जे छे, एंटरप्रेनिश्प एंड स्टा सारा मसारो ग्रेट छे, ए आववानी, पुरेपुरी समपाविना चे, सोचेल मीडिया ना वेरेस प्लेट्फरम चे, ना थी पन तमा जोड़ाय एला छो, चे लवा बित्रो आवेला चे, इमनों चैनल मा स्वागत छे, एलो कोपन आवेदा सोचेल मीडिया ना प्लेट्पर कर दो है, एलो क्या है?